जय हिंद। एक और धमाकेदार वीडियो में आप लोगों का स्वागत है। आज के वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा हिन्दी गद्य साहित्य के मोस्ट इंपॉर्टेंट 10 क्वेश्चन जो आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये हर साल एग्जाम में पूछे ही पूछे जाते हैं, तो इनको जरूरी तैयार करके जाना। 10 आपको क्वेश्चन बताऊंगा जिससे आपके 40 क्वेश्चन तैयार हो जाएंगे। तो वीडियो को पूरा देखना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हर साल ये आपके एग्जाम में पूछे ही पूछे जाते हैं, तो आप लोग इनको अच्छी तरीके से तैयार कर लेना। तो चलो शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न क्या है यहाँ पर, किन्हीं दो उपन्यासकार लेखक के नाम लिखिए। किन्हीं दो उपन्यासकार लेखक के नाम लिखिए। तो कौन कौन से हैं? तो पहला है, कौन है? पहले है प्रेमचंद्र। कौन है? प्रेमचंद। कौन है? प्रेमचंद्र। और दूसरे कौन है? इनकी रचनाएं मैं आपको भी बता देता हूँ। तो इनकी रचना है गोदान एक है, गोदान है और गबन है। इनकी ये सभी उपन्यास हैं, गोदान और गबन। उसके बाद में सेवा सदन इनकी एक और क्या है, ये उपन्यास है। ये पूछे जाते हैं और हर साल ये आते ही आते हैं, तो इनको जरूरी तैयार करके जाना। और निर्मला, ये इनके उपन्यास हैं। उसके बाद में दूसरे कौन है? हजारी प्रसाद द्विवेदी, हजारी। उसके बाद में प्रसाद, ये आप लोग नोट कर लीजिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, हर साल एग्जाम में ये आते ही आते हैं, द्विवेदी। और इनकी भी रचनाएं आपको बता देता हूँ, बाणभट्ट की आत्मकथा या अनाम दास का पोथा, ये आप लोग अनाम दास का पोथा, ये क्या है? उपन्यासकार हैं, दास का पोथा, ये आप लोग इनको तैयार कर लें अच्छी तरीके से। उसके बाद में अब अगला क्या है, किन्हीं दो जीवनी लेखकों के नाम लिखिए। आपको बताना है किन्हीं दो जीवनी लेखकों के नाम। तो पहले कौन है यहाँ पर है, पहले है अमृत राय। कौन है? अमृत राय। यहाँ पर अमृत राय जीवनी ये लेखक हैं। क्या है? जीवनी लेखक। और इनकी रचना क्या है? कलम का सिपाही, कलम का सिपाही इनकी रचना ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में पूछ, पूछ लिया जा सकता है कि कलम का सिपाही किस विधा पर आधारित है, तो ये जीवनी विधा पर आधारित है। या पूछ लिया जाता है कि कलम का सिपाही किस मतलब लेखक की रचना है, तो ये अमृत राय की है। अब दूसरे कौन से हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट, विष्णु प्रभाकर। कौन से हैं? विष्णु प्रभाकर। ये भी बहुत बार पूछा जाता है आपके एग्जाम में कि विष्णु प्रभाकर किस मतलब किस जो विधा पर आधारित के लेखक हैं, तो कौन है? विष्णु प्रभाकर। और इनकी रचना क्या है? आवारा मसीहा, आवारा मसीहा इनकी रचना है। आप लोग अच्छी तरीके से तैयार कर लेना। अब अगला क्या है, यहाँ पर किसी एक एकांकीकार लेखक का नाम लिखे। तो जो एकांकीकार का नाम आ जाए तो सबसे पहले कौन आते हैं? डॉक्टर रामकुमार वर्मा, जो बहुत ही प्रसिद्ध हैं एकांकीकार लेखक। तो क्या है? डॉक्टर रामकुमार वर्मा, डॉक्टर यहाँ पर राम और उसके बाद में कुमार वर्मा, ये बहुत ही प्रसिद्ध हैं एकांकीकार। और इनकी जो रचना है एकांकी कौन है? दीपदान एकांकी है। ये भी बहुत बार पूछा गया है, क्लास नाइन्थ में इसका एक चैप्टर भी था, दीपदान एकांकी, दीपदान, उसके बाद में एकांकी इनकी रचना है। उसके बाद में अब अगला क्या है, यहाँ पर गेहूं बनाम गुलाब के लेखक कौन है? तो जो गेहूं बनाम गुलाब है ये इनके लेखक कौन है? राम वृक्ष बेनीपुरी, राम वृक्ष उसके बाद में बेनीपुरी, ये इनके लेखक हैं। ये आप लोग नोट कर लीजिए अच्छी तरीके से और इनको तैयार कर लेना, ये हर साल आपके एग्जाम में पूछे ही पूछे जाते हैं। और ये किस विधा पर आधारित है? तो ये एक निबंध है। क्या है? यह एक निबंध है। जो गेहूं बनाम गुलाब क्या है, या इनकी रामवृक्ष बेनीपुरी की रचना है। उसके बाद में या पूछ लिया जाए कि गेहूं बनाम गुलाब किस विधा पर आधारित है, तो ये निबंध विधा पर आधारित है। उसके बाद में यहाँ पर क्या है, आवारा मसीहा के लेखक किस विधा पर लेखक तथा किस विधा पर आधारित है। तो हमने बताया यहाँ पर जो आवारा मसीहा है विष्णु प्रभाकर की है और क्या है, ये जीवनी विधा पर आधारित है। तो आप लोग यहाँ पर लिख देंगे ये जीवनी विधा पर आधारित है, जीवनी विधा। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुविकल्पीय प्रश्न आ सकते हैं या ऐसे भी पूछे जाते हैं, हर साल ये आपके एग्जाम में आते ही आते हैं। अगला क्या है, यहाँ पर चिंतामणि निबंध के लेखक कौन है? जो चिंतामणि निबंध है इनके लेखक कौन है? तो यहाँ पर रामचंद्र शुक्ल हैं, आचार्य, आचार्य रामचंद्र शुक्ल हैं। कौन है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल चिंतामणि निबंध के लेखक हैं। या पूछ लिया जाता है कि ये चिंतामणि है, ये जो आचार्य रामचंद्र शुक्ल द्वारा रचित चिंतामणि मतलब कृति किस विधा पर आधारित है, तो ये निबंध विधा पर आधारित है। आप लोग अच्छी तरीके से तैयार कर लेना, इन्हीं 10 क्वेश्चन से 40 क्वेश्चन आप लोगों के तैयार हो जाएंगे। उसके बाद में अगला है, इन्हीं में से कुछ भी अलग नहीं आएगा। हिंदी गद्य साहित्य आप लोग जो इनको तैयार कर लेते हैं तो आपके 5 नंबर पक्के हो जाएंगे और क्लास ट्वेल्थ वालों के लिए 10 नंबर पक्के हो जाएंगे। उसके बाद में यहाँ पर क्या है, सरस्वती पत्रिका के संपादक का नाम लिखे, तो महावीर प्रसाद द्विवेदी हैं। कौन है? महावीर, उसके बाद में प्रसाद द्विवेदी, प्रसाद, उसके बाद में द्विवेदी। और जो पूछा जाए कि प्रथम संपादक तो कौन थे, तो यहाँ पर प्रथम संपादक थे यहाँ पर श्याम सुंदर दास, श्याम, उसके बाद में सुंदर दास, ये प्रथम संपादक थे। उसके बाद में अगला है, रानी केतकी के कहानी के लेखक कौन है? तो ये बहुत ही सिंपल सा आप लोग कमेंट में ज़रूर बताना जो मालूम है, और आप लोग कमेंट में ज़रूर बताना कि इनमें से आपको कितने क्वेश्चन मालूम है। और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दें, और चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब जरूर कर लेना। अगला है, रानी केतकी की कहानी के लेखक कौन है? तो बहुत ही सिंपल सा है, तो इनके रानी केतकी की कहानी के लेखक कौन है? मुंशी ईसा अल्लाह खां है। कौन है?
मुंशी, उसके बाद में ईसा अल्लाह खां है, ईसा, उसके बाद में यहाँ पर क्या है, अल्लाह खां है। ये रानी केतकी की कहानी के लेखक हैं। यहाँ पर अल्लाह, उसके बाद में खां। ये आप लोग तैयार कर लेना, बहुत बार आपके एग्जाम में पूछा गया। उसके बाद में एक घूंट किसकी रचना है, ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो एक घूंट किसकी रचना है, ये जयशंकर प्रसाद की है। किनकी है, जयशंकर प्रसाद की रचना है। और या पूछ लिया जाए एक घूंट किसकी, मतलब किस विधा पर आधारित है, तो ये नाटक विधा पर आधारित है। किस पर, नाटक विधा पर आधारित है। और इनकी रचनाएं हैं अजातशत्रु हैं, उसके बाद में नाटक है, उसके बाद में चंद्रगुप्त है, ये इनके नाटक हैं। उसके बाद में यहाँ पर ठूठा आम के लेखक कौन है, तो यहाँ पर भगवत शरण उपाध्याय क्या है, ठूठा आम के क्या है, लेखक हैं। भगवत, भगवत, उसके बाद में शरण उपाध्याय क्या है, इनके लेखक हैं। उसके बाद में और ये किस विधा पर आधारित है ठूठा आम, तो ये एक संस्मरण है। क्या है, संस्मरण। ये आप लोग तैयार कर लेना, ये 10 क्वेश्चन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। हर साल आपके एग्जाम में ये पूछे ही पूछे जाते हैं। ये हिंदी गद्य साहित्य के हैं, इन्हीं में से आपके 40-50 क्वेश्चन तैयार हो गए। जो आप लोग इनको तैयार कर लेते हैं तो आपके 5 से 10 नंबर पक्के हो जाएंगे। तो उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। चैनल पर पहली बार आए सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन को जरूर प्रेस कर देना, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुंचे। मिलते हैं अगले वीडियो में, और कमेंट में बताना किस टॉपिक पर वीडियो आएंगे। अब की आपको मैं बताऊंगा हिंदी पद्य साहित्य इतिहास पर मैं आपको क्वेश्चन बताऊंगा। उसके बाद में कि संदर्भ कैसे लिखा जाता, फिर रस, छंद, अलंकार कमेंट में ज़रूर बताना किस किस टॉपिक पर वीडियो चाहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।